हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपके हमारे channel non tech tech with S N Y में। मैं Premwati Yadav. आज हम होम्योपैथिक मेडिसिन Spongia Tosta के बारे में बात करने वाले हैं। इस मेडिसिन को मैं Allen key note से पढ़ा रही हूँ। अगर हम पीजी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Allen key note and Boericke materia medica हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप कोशिश कीजिए आप उसी से पढ़ें। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इस मेडिसिन को। Spongia Tosta, इसका कॉमन नेम क्या है? रोस्टेड स्पॉन्जी। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि कॉमन नेम क्या है, दे देता है रोस्टेड स्पॉन्जी, तो हमें देखना होगा कि किसका नाम है, तो Spongia Tosta का। स्पॉन्जिया इसकी फैमिली है, इसके प्रूवर है डॉक्टर हैंडमैन। अब हम इसके कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं कि इसका पर्सन कैसा होगा। तो इसके पर्सन में हमें ट्यूबरकुलर डायथेसिस देखने को मिलती है। ट्यूबरकुलर नाम आ गया मतलब क्या हुआ है कि इसका पर्सन में हमें ईजिली सर्दी खांसी देखने को मिलेगा, ठीक है, ग्लैंडुलर इनलार्जमेंट देखने को मिलेगा। ट्यूबरकुलर है तभी हमें समझ जाना चाहिए कि ग्लैंड में इनलार्जमेंट हमें देखने को मिलेगा। और इसका पर्सन देखने में कैसा होगा, इसका पर्सन जो है ना उसके हेयर्स जो है लाइट देखने को मिलेंगे, लैक्स फाइबर देखने को मिलेगा, और कॉम्प्लेक्शन भी जो है ना फेयर कॉम्प्लेक्शन होगा पर्सन का। और ये स्पॉन्जिया जो है ना बच्चों में एंड वुमेन में बहुत अच्छी एक्ट करती है। स्पॉन्जिया का जैसे नाम आता है तो हमें समझ में आ जाता है कि ये रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है, जैसा कि हम जानते हैं। बट इसका बहुत एक अच्छा एक्शन हमें रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अलावा हार्ट में, टेस्टिस में और थायराइड में देखने को मिलता है, ठीक है। अब हम इसके फिजिकल जनरल्स की बात करते हैं तो इसके पर्सन में जो कंप्लेंट्स हैं सोने के बाद बढ़ जाते हैं, या पर्सन जब सो रहा होता है तब इसके ऑलमोस्ट कंप्लेंट्स जो भी हैं एग्रावेट हो जाते हैं। ऐसा हमें लैकेसिस में भी देखने को मिलता है कि जैसे पर्सन सोने जाता है तो इसके कंप्लेंट्स जो होते हैं एग्रावेट हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं स्वेलिंग देखने को मिलेगी, ग्लैंड्स में इंड्यूरेशन देखने को मिलेगा। हमने स्टार्टिंग में ही बात की थी कि ट्यूबरकुलर डायथेसिस है तो इसमें ग्लैंड्स में इनलार्जमेंट, स्वेलिंग देखने को मिलेगी। तो इसका एक बहुत कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, इसको आप याद रखिएगा। कई बार पूछ लेता है ट्यूबरकुलर डायथेसिस की मेडिसिन है तो Spongia Tosta, ठीक है। और भी बहुत सारी मेडिसिन है। अब हम थ्रोट की बात करते हैं तो सोर थ्रोट के लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है ये। तो सोर थ्रोट क्यों हो रहा है? अगर किसी पर्सन को मीठा खाने से सोर थ्रोट हो जाता है तब हम Spongia Tosta को दे देते हैं और ये उसके लिए बहुत अच्छी मेडिसिन है। अब हम मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करते हैं तो अगर किसी पर्सन को गोनोरिया हुआ है जिसका सप्रेशन हो गया हो, मतलब क्या हुआ कि गोनोरिया हुआ उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं हुआ, कुछ ऐसी मेडिसिन ली पर्सन ने जिससे सप्रेस हो गया गोनोरिया, तब हम देखते हैं कि जो स्पर्मेटिक कॉर्ड है उसमें बहुत ज़्यादा सॉलन देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाएगा, ब्रूस देखने को मिलेंगे, तब हम इस मेडिसिन को दे सकते हैं। ये बहुत अच्छी एक्ट करती है। जैसा हम स्टार्टिंग से बात कर रहे हैं कि रेस्पिरेटरी सिस्टम में स्पॉन्जिया का बहुत अच्छा एक्शन देखने को मिलता है, तो हम बात करते हैं। तो इसका पर्सन जो है ना, जब सो रहा होता है तो बहुत ज़्यादा डर के साथ उठता है। क्यों? क्योंकि उसमें सफोकेटिंग फीलिंग देखने को मिलती है। इतना ज़्यादा सफोकेशन हो जाता है पर्सन को कि ऐसा लगता है कि जैसे स्पॉन्ज रख दिया गया हो उसके नोज़ में, माउथ में, जिससे वो ब्रीथ नहीं कर पा रहा है, मतलब उसको ब्रीथिंग में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी देखने को मिलती है। और अगर पर्सन मेंटली एक्साइट होता है तो उससे हमें कफ के सिम्टम्स जो हैं वो इंक्रीज देखने को मिलते हैं। ये भी बहुत कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। आप प्रीवियस क्वेश्चन पेपर सॉल्व कीजिए, आपको समझ में आएगा कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या देखा हमने, जैसे पर्सन मेंटल एक्साइट हुआ तो कफ के सिम्टम्स इंक्रीज हो गए और हमें म्यूकस मेम्ब्रेन में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस देखने को मिलेगी। जैसे जो एयर पैसेज है, हमारे थ्रोट हो गया, लैरिंग्स हो गया, ट्रैकिया हो गया, हमारी ब्रोंकाई हो गई, उसमें बहुत ज़्यादा ड्राइनेस देखने को मिलेगी, तब भी हम दे सकते हैं। और ड्राइनेस कैसे हो गया, हॉर्न, ड्राई एज हॉर्न, मतलब जैसे जो सींग होती है ना, जितनी ड्राई होती है वैसा हमें ड्राइनेस देखने को मिलेगा, तब भी हम इस मेडिसिन को दे सकते हैं। और पर्सन में जो स्पुटम है ना, वो भी बिल्कुल या तो निकलेगा ही नहीं या तो बहुत कम मात्रा में देखने को हमें मिलेगा। और कफ का कैरेक्टर कैसा होगा, जब स्पुटम ही नहीं है तो ड्राई होगा, बार्किंग क्रूफी कफ देखने को मिलेगा और बहुत ज़्यादा सीटी जैसी आवाज़ देखने को मिलेगी, विस्लिंग साउंड होगा। और हमें क्या देखने को मिलेगा, पर्सन में जो है ना आवाज़ ऐसी आएगी जैसे किसी गत्ते को काटते हैं तो आवाज़ आती है ना, लाइक अ सॉ ड्रिवन, ठीक है। जब पाइन बोर्ड को कट करते हैं तब जैसा आवाज़ देखने को मिलेगा वैसी आवाज़ देखने को मिलेगा। कफ की कंडीशन में ड्राई होगा, ब्रिलियंट होगा। और इसका एग्रावेशन किससे देखने को मिलेगा, स्वीट से, कोल्ड ड्रिंक से, स्मोकिंग से। अगर लो हेड, जैसे पिलो विदाउट पिलो के पर्सन हो गया हो, हेड क्या होगा, लो हो जाएगा, उस समय इसके कफ के कंप्लेंट बढ़ जाएंगे। ड्राई कोल्ड विंड से इसके कंप्लेंट्स बढ़ जाएंगे। पढ़ने से, गाना गाने से, बात करने से, कुछ भी खाने से, सॉल्विंग करने से इसके कंप्लेंट्स में हमें एग्रावेशन देखने को मिलेगा। हम क्या देख रहे हैं कि हर एक चीज़ से इसकी कंप्लेंट्स एग्रावेट हो रही है। एम्यूरेशन सिर्फ दो चीज़ों से हो रहा है, ईटिंग से एंड ड्रिंकिंग से, वो भी मैं क्या, गर्म चीज़ खाने से और गर्म चीज़ पीने से पर्सन को। तो हम याद रख सकते हैं इसको कि मतलब सब चीज़ से एग्रावेशन है, सिर्फ गर्म खाने से और गर्म पीने से इसमें हमें रिलीफ देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब हम इसमें देखेंगे कि इसका पर्सन जो है ना बहुत ज़्यादा एंग्जियस होगा, बहुत ज़्यादा वीजिंग साउंड देखने को मिलेगा। और ऐसा कब होगा, जब पर्सन सांस लेता है। और यही अगर हम एक्सपायरेशन की बात करते हैं कि जब सांस निकालता है और तब ये सब सिम्टम देखते हैं तो एकोनाइट की हम बात करते हैं। बट यहाँ पे क्या हो रहा है, जब सांस अंदर की तरफ लेता है तब हमें देखने को मिलेगा, और मिडनाइट से पहले भी हमें ये सब देखने को मिलेगा, ठीक है। और यही अगर हम बिफोर मॉर्निंग की बात करते हैं तो हेपार सल्फर की बात करते हैं। ये कंपेरिजन करके पढ़िएगा क्योंकि कंपटीशन में कंपेरिजन बेस्ड भी क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। और कई बार तो लाइन उठा के ही दे देता है, इसलिए अच्छे से पढ़िए। Allen key note बहुत इंपॉर्टेंट है।
अब हम कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम की बात करते हैं तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैल्पिटेशन देखने को मिलेगा, क्योंकि हार्ट को बहुत ज़्यादा वर्कआउट करना पड़ रहा है, क्योंकि सांस प्रॉपर नहीं जा रही, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा पैल्पिटेशन होगा, वायलेंट पेन देखने को मिलेगा, गैस्पिंग रेस्पायरेशन रेस्पायरेशन होगी पर्सन को। पर्सन जो है ना मिड नाइट में उठ जाएगा सडनली, क्यों? क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो रहा, बहुत ज़्यादा चिंता होने लगेगी और उसको ना मेंसेस के समय भी सैडनेस देखने को मिलेगी, ठीक है। बिफोर एंड ड्यूरिंग मेंसेस भी बहुत ज़्यादा कंप्लेन एग्रावेट भी देखने को मिलेगा। एंजाइना पेक्टोरिस भी देखने को मिलता है, मतलब एंजाइना पेक्टोरिस क्या है, एक सेंसेशन है, वैसा सेंसेशन देखने को मिलेगा। रेस्पिरेटरी ट्रबल के साथ हमें हार्ट का भी इन्वॉल्वमेंट देखने को मिल रहा है, कॉन्ट्रैक्टिव पेन होगा, हीट देखने को मिलेगी पर्सन में, फेंटनेस, बेहोशी देखने को मिलेगी, बहुत ज़्यादा सफोकेशन होगा, एंजाइटी होगी, स्वेटिंग होगी, और ये सारे कंप्लेंट्स जो है ना मिड नाइट में देखने को मिलेगा। मिड नाइट जैसे हुआ उसके बाद देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मतलब रेस्पिरेटरी ट्रबल के साथ अगर एंजाइना पेक्टोरिस स्क्वीजिंग फीलिंग आ रही हो, प्रेशर जैसा लग रहा हो, तब भी हम दे सकते हैं। ड्राइनेस देखने को मिल रही हो तब भी दे सकते हैं। अब हम जैसे स्टार्टिंग से बात कर रहे हैं, ट्यूबरकुलर डायथेसिस है, ग्लैंडुलर इनलार्जमेंट देखने को मिलेगा, थायराइड ग्लैंड में इसका बहुत अच्छा एक्शन है। तो हम क्या देखते हैं कि जो हमारी थायराइड ग्लैंड है ना उसमें बहुत ज़्यादा स्वॉलन देखने को मिलेगा, इतना ज़्यादा स्वॉलन है कि जो हमारा ये जो चिन है ना वो भी बहुत ज़्यादा फूल जाएगा पर्सन में, ठीक है। और उसके साथ बहुत ज़्यादा सफोकेशन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। और नाइट के समय में ये कंप्लेंट्स ज़्यादा बढ़ेंगी, इसके साथ हमें गॉइटर देखने को भी मिलेगा। अगर अब हम इसको पूरा देखें कि इस मेडिसिन को कैसे याद कर सकते हैं, तो देखते हैं ड्राइनेस है म्यूकस मेम्ब्रेन की कैसे, सींग के जैसी, ठीक है। दूसरा हम देखते हैं कि पैल्पिटेशन देखने को मिलेगा और पर्सन को ऐसा लग रहा है कुछ स्पंज रख दिया गया है नोज और माउथ में, उसकी वजह से ब्रीथ नहीं कर पा रहा। सोने से इसके कंप्लेंट्स बढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि वो सांस नहीं ले पा रहा प्रॉपर। और इसको हर एक चीज़ से एग्रावेशन है, सिर्फ eating and drinking warm thing से एम्यूरेशन देखने को मिलेगा। पर्सन बहुत ज़्यादा क्रूपी कफ देखने को मिलेगा, थायराइड ग्लैंड में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग मिलेगी, चिन तक इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, ट्यूबरकुलर डायथेसिस देखने को मिलेगी। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.